नमस्कार, शाम के सात बज चुके हैं, आप देख रहे हैं ABP News पर बड़ी कवरेज। आपके साथ मैं हूं चित्रा त्रिपाठी। 30 पत्रकारों ने किस तरह से एग्जिट पोल अपना दिया है उसके आंकड़े हमने आपके सामने रखे। चार रीजन में से तीन में bjp बड़ी बढ़त के साथ कांग्रेस पार्टी से कहीं ज्यादा आगे निकलती हुई दिखाई दे रही है, जबकि सौराष्ट्र कच्छ के 12 जिलों में कांग्रेस पार्टी अपनी मजबूत पकड़ के साथ दो सीटों के साथ आगे बढ़ती हुई नजर आ रही है। कल ही हमने आपको दिखाया था ABP News सीएसडीएस का एग्जिट पोल और उसके हिसाब से 117 सीटें bjp को मिलती हुई दिखाई दे रही है गुजरात में। और जो पोल ऑफ पोल्स हमने दिखाया था, यानी कि छह अलग अलग चैनलों का एग्जिट पोल, उसके हिसाब से 115 सीटें। लेकिन पत्रकारों ने जो आज एग्जिट पोल दिया है उसका आंकड़ा क्या कहता है, फाइनल आंकड़ा आप तक पहुंचाएंगे। लेकिन अपने दर्शकों के लिए किस तरह की कर रखी है हमने तैयारी, ये जानने के लिए सीधे रुख कर लेते हैं जल्दी से रोमाना का।
शुक्रिया चित्रा। तो आप ये समझ लीजिए कि ये 30 पत्रकारों का एग्जिट पोल है और ये कितना सटीक हो सकता है इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि बेहद करीब से और बारीकी से नजर रखने वाले गुजरात की सियासत पर ये 30 पत्रकार जिनका एग्जिट पोल आप इस वक्त ABP News पर देख रहे हैं, ये हमने न्यूज रूम में तैयारी की है। ये जो वॉल आप देख रहे हैं ब्रेकिंग वॉल है, जहां से हम लगातार हर बड़ा आंकड़ा आप तक पहुंचा रहे हैं। और ऐसे में अब तक जो अलग अलग हिस्से गुजरात के हमने तस्वीर आपको दिखाई, एक बार फिर से दिखा देते हैं ये पूरी तस्वीर क्या उभर कर आ रही है। शुरुआत करने जा रहे हैं कच्छ सौराष्ट्र से। यही एक इलाका ऐसा है गुजरात का जहां इस 30 पत्रकारों के एग्जिट पोल में कांग्रेस आगे नजर आ रही है bjp से दो सीटों पर। bjp के खाते में 25 सीटें, कांग्रेस को यहां से मिलती हुई नजर आ रही है 27 सीटें, अन्य के खाते में दो सीटें जाती हुई नजर आ रही हैं। ये तस्वीर उभरी है कच्छ सौराष्ट्र से। अगले रीजन की बात कर लेते हैं, दक्षिण गुजरात की अगर बात की जाए, सूरत शहर दक्षिण गुजरात से सबसे पहले जहन में आता है जीएसटी को लेकर, जहां पर जबरदस्त विरोध हुआ था, माना यह जा रहा था कि क्या इसका गुजरात चुनाव पर प्रभाव पड़ेगा। और देखिए जब पूरी तस्वीर उभर कर सामने आती है दक्षिण गुजरात की, जहां से 35 सीटें हैं, तो bjp के खाते में यहां से 21 सीटें जाती हुई नजर आ रही हैं, कांग्रेस को 14 सीटें मिलती हुई नजर आ रही है। मतलब बढ़त यहां पर bjp की बनी हुई है कांग्रेस पर। अगले हिस्से में चलते हैं, गुजरात के उत्तर हिस्से में ले जाते हैं आपको। उत्तरी गुजरात किसके साथ? उत्तरी गुजरात का ये पिटारा खुला और उत्तरी गुजरात की सीटें कुल तिरपन, bjp 34 सीटें ले जा सकती है इन गुजरात विधानसभा चुनाव में। कांग्रेस को महज 19 सीटों से ही संतोष करना पड़ सकता है। ये पत्रकार कह रहे हैं, वो पत्रकार जो बेहद करीब से गुजरात की सियासत पर नजर रखते हैं। और गुजरात का आखिरी हिस्सा मध्य गुजरात का इलाका, जहां से कुल 40 सीटें आती हैं। इस इलाके से कांग्रेस को बहुत उम्मीदें थी, लेकिन हो क्या रहा है, इन 40 सीटों में से 24 सीटों पर bjp बढ़त बनाए हुए नजर आ रही है। कांग्रेस को महज 15 सीटें मिलेंगी इस इलाके से। तो कुल मिलाकर बड़ी तस्वीर क्या है, वो फाइनल आंकड़ा क्या है, जल्दी से उस फाइनल आंकड़े पर नजर डालेंगे, क्योंकि अब आपके सामने आने वाला है गुजरात विधानसभा की एक बयासी सीटों का पूरा हाल, पूरी तस्वीर इस 30 पत्रकारों के एग्जिट पोल के मुताबिक देखिए, bjp को 104 सीटें मिलने का अनुमान साफ तौर पर यहां पर कांग्रेस बेहद पीछे bjp से। हालांकि 2012 के मुकाबले में यहां पर कांग्रेस को थोड़ा फायदा जरूर मिल रहा है, 75 सीटों पर जरूर पहुंची है कांग्रेस, लेकिन बड़े आराम से bjp गुजरात में सरकार बना रही है। मोदी मैजिक गुजरात के लोगों पर सिर चढ़कर बोल रहा है। जीएसटी, नोटबंदी जैसे आर्थिक मुद्दे गुजरात के लोगों को भावनात्मक तौर पर नहीं उकसा पाए हैं। bjp 104, कांग्रेस 75, अन्य के खाते में तीन सीटें जा सकती हैं। 30 पत्रकारों का एग्जिट पोल वही कह रहा है, वही ट्रेंड ये भी दिखा रहा है जो कल ABP news सीएसडीएस के एग्जिट पोल ने दिखाया था। मतलब गुजरात में bjp सरकार बना रही है। चित्रा,
गुजरात में bjp सरकार बनाती हुई 30 पत्रकारों के एग्जिट पोल के हिसाब से 104 सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही हैं और कांग्रेस पार्टी को मिल रही हैं 75 सीटें। कांग्रेस इस लिहाज से खुश हो सकती है। आपको बता दें उन्नीस सौ पचासी के बाद यह पहला मौका होगा, पहला मौका होगा गुजरात में जब 70 के आंकड़े को पार करेगी अगर इस तरह के रिजल्ट सामने आते हैं तो। फिलहाल हमारे साथ दो राजनीतिक मेहमान जुड़ चुके हैं, उनका परिचय आपसे करवा देती हूं। गौरव भाटिया हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी की ओर से जुड़ चुके हैं, अखिलेश प्रताप सिंह हमारे साथ जुड़ चुके हैं कांग्रेस पार्टी के नेता प्रवक्ता। अखिलेश जी, पहला सवाल आपसे ही, bjp की बनाई पिच पर हिंदुत्व की बैटिंग काम नहीं आई कांग्रेस पार्टी की। 30 पत्रकारों के एग्जिट पोल में भी कांग्रेस बुरी तरह से हार रही है।
ये आप आप एग्जिट पोल रखे रहिए, एग्जैक्ट पोल हमारे साथ है, गुजरात की जनता कांग्रेस के साथ है, स्पष्ट बहुमत मिलेगा।
हम्म।
जब एग्जिट पोल अगर 75 बता रहा है तो 115 बीस तो हम अपने आप ही आएंगे, क्योंकि आपके चैनल ने अगस्त महीने में जो रिपोर्टिंग की थी उसमें हमारे और bjp के को एक, एक पोल बताया था, bjp को दूसरे पोल पे बताया था, और जो दिसंबर महीने में आप लोगों का जो सर्वे आया था उसमें दोनों लोगों को 46 या 45 बराबर बराबर आया था।
जी नहीं नहीं, लेकिन बाद में आंकड़े बदल गए। अब कम से कम कल जो एग्जिट पोल आए हैं और आज जिन 30 पत्रकारों ने, अखिलेश जी आप भी गुजरात गए हुए थे, आपसे गुजरात में मुलाकात भी हुई थी, लेकिन जमीनी हकीकत को समझिए जरा।
वो आने आज तक, आज तक किसी एग्जिट पोल का सुनिए सुनिए, हम समझ लेंगे अभी 18 को एग्जिट पोल किसके पहले कोई एग्जिट पोल बतावें कि जिसका एग्जिट पोल एक्यूरेट आया हो, कोई आया पिछले 5-7 वर्षों में?
हम्म। चलिए ठीक है, ठीक है, आप मानने के लिए तैयार नहीं है।
एक आध का कभी कभी नियर अबाउट आया,
गौरव भाटिया का एक
मैं आ, क्या
एक आध का पचासों चुनाव में।
कमेंट मैं ले लेती हूं। गौरव जी, 18 तारीख तक का इंतजार करने की बात कर रहे हैं अखिलेश जी।
तो एग्जिट पोल हम जमीन पे देख रहे हैं, हम जमीन पे देख रहे थे, जमीन पे देख रहे थे जनता कितने गुस्से में थे bjp के खिलाफ। मोदी जी के रैली फ्लॉप हो रही थी, इनके मंत्री, मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री को भीड़ नहीं आ रही थी, bjp प्रत्याशियों को, रैलियों को पब्लिक दौड़ा ले रही थी।
ठीक है, अरे यही तो बड़ा सवाल है कि अगर इतनी ज्यादा नाराजगी थी फिर भी गुजरात की जनता ने आपको क्यों नहीं चुना? ठीक है सर, आपकी
इतना गुस्सा है,
चित्रा क्या मैं
बात पूरी हो गई, एक बार
इतना
चर्चा में आ सकता हूं?
गौरव भाटिया को बोल
गुस्सा था,
अगर अखिलेश जी
लेने देते हैं।
कुछ नहीं।
अपनी बात को पूरा कर चुके हों।
वही तो मैं कह रहा हूं, फिर वो इस, वो नाराजगी दिखेगी 18 को,
धन्यवाद।
जी ठीक
फैसला आने दीजिए।
चित्रा चुप करा लीजिए उनको।
है सर। गौरव,
देखिए चित्रा जी, कल पोल ऑफ पोल्स आया, करीब पाँच सर्वे का एवरेज भी अगर आप निकाल लें तो 117 118 सीटें भारतीय जनता पार्टी को दी गई थी। ये तब है जब 22 साल से भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और गुजरात की जो जनता है उसको नरेंद्र मोदी जी की मेहनत, उनकी ईमानदारी और नेतृत्व क्षमता पे पूरा विश्वास है। और एक बात और स्पष्ट हो गई है कि ये जो फेयर एंड लवली वाली पॉलिटिक्स है ना, अल्पेश ठाकुर कहते हैं मशरूम खाओ गोरे हो जाओ, या चुनावी हिंदू वाली पॉलिटिक्स है कि rahul gandhi जी भाग भाग के मंदिर के घंटियाँ बजा रहे थे चुनाव की वजह से, ये पूरी तरह से विफल हो गई है।
जी। हम्म। ठीक है,
और अखिलेश जी से मैं इतनी ही विनती करूँगा, बहुत अच्छी बात है कि आप हिमाचल जो है पाँच साल नहीं संभाल पाए और प्रश्न हम पे उठाते हैं। बाईस साल से हमारी सरकार है, गुजरातियों ने हमेशा भारतीय जनता पार्टी में विश्वास दिखाया है और अठारह का इंतजार करिए, जो पाँच स्टेट बचे उसमें भी एक कम होने जा रहा है।
ठीक है गौरव,
rahul gandhi जी के अध्यक्ष बनने पे ये हमारा तोहफा उन्हें होगा कि एक स्टेट और हिमाचल भी आपसे हमने ले लिया।
चलिए ठीक है गौरव, आपकी बात पूरी हो गई। अब हमारे साथ बहुत सारे राजनीतिक मेहमान यहाँ पर पत्रकार भी मौजूद हैं, उनसे भी हम सवाल ले लेते हैं। संगीत रागी जी, अखिलेश जी आपसे कुछ सवाल पूछ रहे हैं।
अखिलेश जी नमस्कार। अखिलेश जी, कर्नाटक में चुनाव होने वाला है, क्या कर्नाटक के चुनाव में rahul gandhi जी जनेऊधारी, जनेऊधारी हिंदू रहेंगे या इच्छाधारी हिंदू रहेंगे?
नमस्कार। जी जी
शंकर जी के भक्त बने रहेंगे या मस्जिदों मस्जिद वो घूमते रहेंगे? और दूसरी बात, यदि कांग्रेस हार जाती है तो क्या rahul gandhi की हार मानी जाएगी या फिर कांग्रेस कहीं और ठीकरा फोड़ेगा इसका?
अखिलेश जी जवाब दीजिए।
रागी जी, आप मेरे साथ कई डिस्कशनों में रहे, कल भी थे। मैंने जो कल जवाब दिया था वही आपको जवाब दूँगा। मैं जवाबदेह लोगों को जवाब देता हूँ, जिसकी कोई अकाउंटेबिलिटी, कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, उसके प्रति हम जवाबदेह नहीं हैं। आप खाम खा हैं।
एक सामान्य नागरिक के नाते मैं पूछ रहा हूं, आप मानते हैं कि क्या राजवंश, आप सिर्फ राजवंश के प्रति जवाबदेह होंगे, आप सामान्य जनता के प्रति जवाबदेह नहीं होंगे
आ, अगर राजनीतिक दल होते तो मैं जवाब देता, पत्रकार होते तो जवाब देता, सामान्य नागरिक के नाते आप नहीं आते हैं। आपको, आपको, आपको,
क्यों
क्या?
आपको राज, सुनिए सुनिए, आप,
एक, एक नागरिक को आप जवाब नहीं
एक
हम
नहीं नहीं
देंगे, आप ये कह रहे हैं
सब
अखिलेश जी,
क्या?
सामान्य नागरिक बन के आइए, मैं दूँगा,
अखिलेश जी ठीक है, नहीं नहीं वो ठीक
लोकतंत्र में तो नागरिक
एक
है, वो
का बहुत हक होता है,
नागरिक को दूँगा
किसी भी हैसियत से कम से
वो सवाल पूछ
जवाब।
कम आपसे सवाल
सकता है।
आप, आप एक नागरिक के बदौलत नहीं आते हैं, आप आते हैं आरएसएस विचारक के रूप में, और आरएसएस विचारक वही है, आरएसएस, आरएसएस विचारक वही है जो अंग्रेजों के साथ थे।
पूछ रहे हैं, उसका जवाब देना चाहिए। ठीक है अखिलेश जी, ये बताइए, ये जनेऊ लपेटे रहेंगे कर्नाटक चुनावों तक? हाँ जी
अगर आ, तो इसलिए हम आरएसएस की कोई
ठीक है सर।
नहीं, मैं, मैं एक चीज चित्रा कहना चाहता हूं।
अकाउंटेबिलिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी सोसाइटी में नहीं है, पॉलिटिकल नहीं है, तो हम उनको जवाब नहीं देते।
गौरव जी आपसे भी कुछ सवाल है।
चित्रा देखिए,
चैनल के लिए आप होंगे, चैनल आपको इंपॉर्टेंस देता है, बुलाएँ, हमें कोई आपत्ति नहीं है, आप बुलाते रहें।
अखिलेश जी आपकी बात पूरी हो गई। गौरव भाटिया आपके लिए सवाल है यहाँ पर अशोक वानखेड़े।
गौरव जी, आपने कहा कि लगातार इतने साल गुजरात की जनता ने bjp को वहाँ रखा है, ये सबके सामने है।
बिल्कुल
लेकिन वहाँ पाटीदार आंदोलन होता है, वहाँ लोगों पे फायरिंग होती है, लोग मर जाते हैं, वहाँ दलितों पे अत्याचार होते हैं, वो सब दूर आता है। एक छोटे से राज्य में जो गृह राज्य है प्रधानमंत्री का, जो अध्यक्ष के राष्ट्रीय अध्यक्ष का गृह राज्य है, वहाँ तीस तीस रैलीज करनी पड़ती है, सारे मंत्री उतारने पड़ते हैं, सारी चीज़ें करनी पड़ती है। ये विकास होने के बावजूद क्या हम ये समझे कि गुजरात की जनता विकास को समझ ही नहीं पाती है, उसको समझाना पड़ता है बार बार इतनी रैलीज करके कि नहीं नहीं हमने विकास किया है, नहीं नहीं हमने विकास किया है।
और हिंदुत्व की प्रयोगशाला भी बार बार बनाती है bjp गुजरात को।
मैं आपका प्रश्न समझ गया।
जी जल्दी से जवाब गौरव।
नहीं, बिल्कुल। देखिए, बहुत बहुत अच्छा प्रश्न है। मैं इतना ही कहूँगा कि भारतीय जनता पार्टी जब चुनाव लड़ती है तो हम चाहे किसी प्रदेश में बहुत मजबूत हों या थोड़ा कमजोर भी हों, हम पूरी मेहनत झोंक देते हैं। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह जी खुद एक एक पोलिंग बूथ की जानकारी लेते हैं, माइक्रो मैनेज करते हैं। और हम पे आरोप क्या लगा है? हमारे पे आरोप ये लगा है कि हम गुजरात में बहुत मेहनत कर रहे हैं, हमारे मंत्री वहाँ हैं और ओवर इंगेज कर रहे हैं। लेकिन कांग्रेस को देखिए, वो तो इंगेज ही नहीं करती वोटर के साथ, उनके अपने
हम्म।
नहीं नहीं गौरव जी, सवाल नहीं नहीं, कांग्रेस ने क्या किया ये कांग्रेस को पूछेंगे।
नेता नहीं बचे, अल्पेश, जिग्नेश और हार्दिक को वो लाते।
सवाल आपको पूछा था, उत्तर प्रदेश से प्रधानमंत्री चुनाव लड़ते हैं, गंगा का बेटा बन के जाते हैं, लेकिन उस उत्तर प्रदेश में भी इतना बड़ा राज्य होने के बावजूद जहां
हाँ बिल्कुल
चित्रा, मैं कुछ बोलना चाह रहा हूँ।
73 सीट्स आपको मिली है, वहां पे भी इतनी मेहनत प्रधानमंत्री ने नहीं की जो इतने एक सौ बयासी सीट के विधानसभा में करनी पड़ती है।
नहीं, आप आप चलिए, मुझे अच्छा लगा कम से कम आप, नहीं नहीं बिल्कुल मैं जवाब दे रहा हूं।
गुजरात में इतनी ज्यादा मेहनत क्यों करनी पड़ी? गौरव जी जल्दी बोलिए, उसके बाद अखिलेश जी के पास जाऊंगी।
मुझे अच्छा लगा कि नरेंद्र मोदी जी के साथ आप मेहनत शब्द का ही इस्तेमाल करते हैं।
जी
आप लोग गुजरात मॉडल ही देखते हैं और कभी रायबरेली और अमेठी मॉडल की चर्चा कोई नहीं करता। rahul gandhi के साथ कोई मेहनत शब्द का प्रयोग नहीं करता। ये अपने आप में जो आपने प्रश्न पूछा है उसका उत्तर है।
हम्म।
और गुजरात की जनता जानती है कि वहाँ विकास हुआ है। हाँ, कोई कमियाँ अगर है तो प्रजातंत्र में उसको दूर करने का काम भी सरकार का होता है और गलतियों से भी आदमी सीखता है।
अखिलेश जी आप बहुत हंस रहे हैं, शीला सवाल पूछना चाह रही है गौरव से, मैं उनके पास आऊंगी, ठीक है, लेकिन अखिलेश जी आप मुस्कुरा तो रहे हैं, लेकिन सवाल वाजिब है ना।
जनता का दिल जीतने का काम भी अभी को करना है।
अमेठी और रायबरेली का कोई विकास मॉडल नहीं है जो आप जनता के पास उनके सामने रख सके।
जी जी,
शायद यही वजह है कि गुजरात की जनता ने एक बार फिर से आपको खारिज कर दिया।
अब आपने आपने आरोप लगाया है, आपने आरोप लगाया, हम अपेक्षा करेंगे धैर्य से सुन लेंगे आप सारे लोग। एशिया का पहला सिविल एविएशन इंडस्ट्री पता कहाँ है? तीस सालों से चल रही है, जो पायलट पैदा करती है पूरे हिंदुस्तान के जहाज जो सर्विस चल रही है ना, उसको पायलट देता है, वो अमेठी में है, पता है आपको?
हम्म।
एशिया का पहला सबसे हाजीपुर बीजा, बीजापुर जगदीशपुर गैस पाइपलाइन, जिसे इंडो का बीच में मत बोलिए, बीच में मत बोलिए, बीच में मत बोलिए, जब गिना रहा हूं तो सुन लो।
नहीं नहीं, पच्चीस प्रतिशत जनसंख्या गरीबी रेखा के नीचे क्यों है जब पचपन साल आपने राज किया? क्योंकि राज केवल जो है कांग्रेसियों का हुआ। अरे मैं प्रश्न पूछूँगा, क्यों नहीं बोलूँगा?
आराम से अखिलेश जी,
अरे सुनो, भगोड़े मत बनो, बीच में
गरीबी रेखा के नीचे
आराम से
मत बोलो, सुनो।
पच्चीस प्रतिशत भारतीय हैं,
अखिलेश जी आराम से,
नहीं नहीं पहले सुन लो, अमेठी
वो
ठीक है गौरव एक बार
पर झूठे आरोप
आप ही की कमी है।
सुन लेते हैं।
लगाते हो इनको इन।
भ्रष्टाचार से आपने देश को खाया, टू जी कोलगेट किया, सीडब्ल्यू जी किया, मोहन मोहन जी बोले नहीं, अब वो बोलने लगे हैं।
अब मैं जब गिना रहा हूं तो क्यों ये भाग रहे हैं? मैं गिना रहा हूं तो क्यों भाग रहे हैं? चित्रा इन्हें चुप कराओ, चित्रा
हम प्रश्न क्यों नहीं करेंगे?
गौरव भाई चुनाव
अगर इस तरह से
देश
खत्म हो गए, चुनाव
बहस होगी, मैं अब अमेठी का
लोकतंत्र में
खत्म हो गए, अब
गिना रहा हूं, सुन ले
रहना है तो प्रश्नों का उत्तर
उनको बोलने दीजिए, जरा सुन तो
चित्रा,
देना पड़ेगा।
लीजिएगा। अरे गलती करेंगे तो फिर पकड़िएगा।
चित्रा ये मैं गिनाऊंगा अमेठी का, ये रो क्यों रहे हो, रो क्यों रहे हो, सुन लो अमेठी का,
अच्छा ठीक है, आराम से, आराम से, आराम से। अखिलेश जी बहुत ज्यादा नाराज नहीं होते हैं, अभी 18 तारीख बाकी है, नाराज
हर्ष
अमेठी का सुन लो।
मत होइए।
हाँ
हाँ, हमें
मुस्कुरा रहे
हम, मैं गिना रहा हूं, नहीं नहीं नाराज नहीं, मैं जब गिना रहा हूं तो बीच में डिस्टर्ब क्यों कर रहे हैं?
लेकिन एक चीज और बताइए, सोशल मीडिया पर लगातार ये, ठीक है, ठीक है अखिलेश जी, आप गिनाएंगे तो कहीं बहुत ज्यादा समय ना चला जाए उसमें, वक्त कम है, बहुत सारे लोग हैं, सबसे बातचीत करनी है।
रुकिए, अरे रुकिए रुकिए रुकिए, ठीक क्या है, जब आरोप लगा तो सुन लो। नहीं क्यों झूठ बोलते हो फिर आप, फिर आप माफी मांगो, फिर आप भी माफी मांगो, फिर आप भी माफी मांगो।
अखिलेश जी कैसी बात कर रहे हैं, क्यों माफी मांगे?
मैं गिना रहा हूं कितना प्रोजेक्शन है, गिनो।
2004 से rahul gandhi अमेठी जीत रहे हैं।
एच एल है, बी एच एल है, अरे सुन लो, आपको पता नहीं है फिर मैं वही गिना रहा हूं।
एक सेकेंड अखिलेश जी, एक सेकेंड मेरी बात सुनिए। आपको पता है 2014 में उनकी जीत का आंकड़ा कितना ज्यादा कम हो गया स्मृति ईरानी से, वजह बताएंगे इसके पीछे आप क्या बात करते हैं?
मेरी नहीं नहीं मेरा, अरे अरे सुन लो, सुन लो आप प्लीज सुन लो।
वहां पे तो क्लीन स्वीप गांधी
कभी भी
उत्तर
परिवार का
rahul gandhi वहां
प्रदेश में दो
होना चाहिए ना फिर तो।
चुनाव में कैंप नहीं करते हैं, नॉमिनेशन करके चले आते हैं।
सीटें आई थी लोकसभा में, दो सीटें।
एक दिन प्लीज सुनिए, आपने अमेठी के डेवलपमेंट का उठाया, पहले जवाब सुन लीजिए,
गुजरात में शून्य आई थी, शून्य सीटें बातें कर रहे हैं।
हम्म
भाग क्यों रहे हो, प्लीज सुन तो लो, सुन लो अमेठी का
अरे शून्य सीटें थी लोकसभा चुनाव में आपकी।
चलिए
उत्तर प्रदेश में दो
गुजरात
ठीक है अखिलेश जी, मुझे
सीटें थी
सुन लो।
लगता है कि बहुत ज्यादा समय चला जाएगा, कुछ और
केवल
ट्रिपल
सवाल है जल्दी जल्दी,
माता और पुत्र की।
ट्रिपल IT जो बंद कराया, जो बंद कराया, सुनिए, अरे रोने वालों, नहीं नहीं, क्यों फिर अमेठी को बदनाम करते हो, अमेठी की जनता को क्यों बदनाम करते हो आप
गुजरात पर ही हम रहते हैं। चलिए ठीक है, अच्छा ठीक है,
अरे आप तो,
लोग यहाँ बैठ के
ठीक है, ठीक है
आप तो जनता का माल लेके भाग जाते हैं,
स्टूडियो में? गिन लो, मैं गिना रहा हूं, सौ इंडस्ट्री गिनाऊंगा, सौ सौ
अखिलेश जी, मेरे
जनता का रुपया लेके मार
गिन लीजिए आप।
पास इतना वक्त होता तो आपकी
के दस जनपद में
सुनिए,
100 इंडस्ट्री हम गिन लेते, समय कम है।
रख लिया, दस
और अखिलेश जी
पेट्रोलियम इंस्टीट्यूट जैसे आईआईटी
लाख करोड़ के घपले कर
आपको याद भी होगा
होता है वैसे
दिए, हम लोग
किस तरह से ये नारा
पहला पेट,
सवाल भी ना पूछे।
बुलंद हुआ है, कितना समय भी मत गुजारो गुजरात में कि अमेठी भी चली जाए हाथ से।
पहला पेट्रोलियम इंस्टीट्यूट हिंदुस्तान का पहला पेट्रोलियम इंस्टीट्यूट।
ठीक है अखिलेश जी, आपकी बात हो गई, अब सवाल पूछिए, सवाल सवाल सवाल, अब उसका जवाब दीजिएगा।
अरे बोलोगे झूठ बोलने वालों, झूठ बोलने वाले वो झूठ, और तुम भी झूठ बोलो, सब लोग झूठ बैठ के बोलो स्टूडियो में, सारे झूठ बोलने वाले।
गौरव, छोटा सवाल है गौरव जी आपसे, अमेठी का कोई मॉडल है नहीं, इसके बाद rahul gandhi बार बार वहां जीतते हैं, तो ये हम समझ ले कि डेवलपमेंट नहीं करते हुए भी लोग चुनाव जीतते हैं, तो क्या गुजरात में भी ऐसे ही हो रहा है?
अरे क्या
गौरव भाटिया,
या देखिए, मैं आपसे सिर्फ इतना कहना चाहूंगा, अमेठी और रायबरेली जो कि सांसद की एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है, उस पे विकास तब नहीं पहुंचा जब 10 साल यूपीए की सरकार रही।
अमेठी में कौन नहीं लड़ा है? काशी राम लड़े हैं, शरद यादव लड़े हैं, महात्मा गांधी के प्रपौत्र लड़े हैं, मेनका गांधी जी लड़ी हैं, कौन नहीं लड़ा अमेठी में जाकर के, सब लड़े हैं।
और गुजरात में आप देख लीजिए, 22 साल से हमारी सरकार है कि नहीं है। आप गुजरात की कोई कॉन्स्टिट्यूएंसी उठाइए, वहां विकास हुआ। आप देखिए 18 प्रदेशों में हमारी सरकार है।
काशी का बताओ क्योटो का क्या हुआ? काशी का क्योटो बन गया, गंगा मैया साफ हो गई।
नरेंद्र मोदी जी आज एक अपने आप में
अरे काशी का
चलिए एक एक करके
ब्रांड है कि नहीं है,
क्योटो बनाओ,
हम अपनी बात रखेंगे तो शायद जनता
विकास पे है।
गंगा मैया साफ
तो
जो है वो
हो
इसलिए
ज्यादा बेहतर समझ
गई,
हम लोग कहते हैं कि कोई
पाएगी। ठीक है गौरव
स्मार्ट सिटी बन
गुजरात
भाटिया, एक सवाल है शीला
गया, स्मार्ट
और अमेठी मॉडल नहीं है, क्योंकि
रावल का आपके लिए।
सिटी बन गया काशी।
कोई प्रदेश तक तो विकास
अखिलेश जी मुझे लगता है अब जरा आप
काशी गंगा
पहुंचा ही नहीं,
शांत हो जाएं।
मैया ने बुलाया
अखिलेश जी अब जरा
कॉन्स्टिट्यूएंसी से भी बाहर
है,
शांत हो जाएं आप।
नहीं निकला विकास।
गंगा मैया ने बुलाया है, मैं आया हूं। काशी का क्योटो बनाओ,
अखिलेश जी आपको पता है, अखिलेश जी
गंगा
एक नाली तक
आपको
मैया को
नहीं बन ठीक
प-, एक सेकेंड, एक
गंदा तो आप ही लोगों
करा पाए काशी
सेकेंड,
ने किया।
में, एक खड़ंजा नहीं लगा पाए आप काशी में।
अखिलेश प्रताप सिंह जी, अखिलेश प्रताप सिंह जी, अब मेरी बात सुन लीजिए।
गंगा मैया क्या हुआ?
अमेठी के विकास को आप गिना रहे हैं, जरा इसका जवाब आप दीजिएगा।
जी जी जी।
आपको पता है अमेठी में एक ढंग का होटल नहीं है, बाहर से जो लोग आते हैं वो रायबरेली और दूसरी जगह पर
अभी कहाँ गिना पाया मैं?
अरे वहाँ पे वहाँ पे कलेक्ट्रेट का ऑफ़िस नहीं था,
गिनते हैं। एक सेकेंड सुनिए सर, आपने सड़कें देखी हैं वहां की, स्कूल है,
अरे वहाँ पे
कलेक्ट्रेट का ऑफ़िस नहीं
मैं भी गई हूं
होटल के
था, भारतीय जनता
अमेठी।
बिज़नेस कब
अखिलेश जी,
पार्टी ने खुलवाया।
चलता है? सुनिए सुनिए।
ये लोगों को भ्रम में डालने की कोशिश मत कीजिए, ठीक है?
अरे चित्रा सड़कें कब गई हो अमेठी?
ठीक है सर, मुद्दा भटक रहा है। अब गौरव भाटिया से एक सवाल है शीला रावल का।
सड़क सड़क कौन कह रहा सड़कें खराब है? चित्रा चित्रा सुन लो, झूठ बोलो, आप भी झूठ बोल रहे हो।
सर गई हुई हूं अखिलेश जी, सर गई हुई हैं। सवाल गौरव भाटिया के लिए।
आप भी झूठ बोल रहे हो। अमेठी में छह नेशनल हाईवे जब बना, अरे सुनिए, पता न
गौरव अखिलेश जी मान गए आप सत्यवादी हरिश्चंद्र हैं, आप शांत हो जाइए। अखिलेश जी बहुत हो गया। गौरव भाटिया के लिए अगला सवाल शीला का।
जितनी मेहनत नरेंद्र मोदी ने इस चुनाव में गुजरात में 22 साल के विकास के बाद की है, तो जो पत्रकार का सर्वे आया है वो 104 सीट दे रहा है, मतलब ऑलमोस्ट टच एंड गो वाली सिचुएशन बन रही है। आपको लगता है कि कहीं ना कहीं ये, आ, ये जो बात है वो गले नहीं उतर रही?
गौरव भाटिया।
नहीं मैम, पहले तो देखिए मैं सर्वे जो है पत्रकारों का उसका सम्मान तो करता हूं, बस उससे सहमत नहीं हूं। और आप कहती हैं टच एंड गो, मान लीजिए सिर्फ चर्चा के लिए भी 104 सीटें हैं तो मेजॉरिटी से फिर भी ये 13-14 सीटें ज्यादा ही हैं। और 22 साल आपकी सरकार रही हो और एंटी इनकम्बेंसी ना आई हो, नरेंद्र मोदी जी मुख्यमंत्री बन के आज प्रधानमंत्री बन गए हो उसी गुजरात मॉडल में, ये खुद दर्शाता है कि हमने वहां काम किया है और जनता वहां की हमारे साथ है।
एक भूतपूर्व प्रधानमंत्री को पाकिस्तान के एजेंट बताते हो, किस लेवल पे बहस करते हैं हमारे प्रधानमंत्री जी, वो अपनी भाजपा के आगे निकल नहीं पा रहे हैं, वो इस देश के प्रधानमंत्री
नतीजे आए, उत्तर प्रदेश में भी किसी ने नहीं कहा था कि 325 सीटें आएंगी, हमारी सीटें आई और अभी भी आप देखिएगा इस सर्वे से बहुत आगे निकल जाएगी भारतीय जनता पार्टी। हमारी
ठीक है, विजय
हैं।
जीत तो तब हो गई
एक उपराष्ट्रपति
विद्रोही का एक सवाल गौरव
मैम जब
को बताते हैं
आपके लिए है।
जब आप मार्जिन की बात करने लगे।
कि पाकिस्तान के एजेंट हैं, एक रक्षक रक्ष, मेजर जन, जनरल को, सेनाध्यक्ष को बताते हैं कि वो पाकिस्तानी हैं।
आज चर्चा का विषय ये नहीं है कि bjp जीत रही है या कांग्रेस, आज मार्जिन की बात हो रही है। हिमाचल में हमारी तीन चौथाई सीटें आ रही हैं, क्या ये हमारी बड़ी जीत नहीं है?
किस स्तर पे हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी प्रधानमंत्री की गरिमा को तार तार करते हैं, ये नहीं देखते हो किस स्तर पे
चलिए ठीक है अखिलेश जी, एक सवाल है विजय विद्रोही का एक
मनमोहन
जाकर के बात होती
सवाल है,
सिंह जी ने कौन सी
है।
आती हूं मैं आप लोग।
गरिमा रखी थी बताइए?
हम बार
गौरव जी, मेरा आपसे
फाइलें तो
बार यही कहते हैं
एक छोटा सा सवाल है
जाती थी 10 जनपद में
कि माननीय
कि
साइन होने।
प्रधानमंत्री जी, आप भारत के प्रधानमंत्री।
आपकी, आप दावा कर रहे हैं कि गुजरात में आप 150 सीटें जीत रहे हैं, तो इस जीत के पीछे, इस संभावित जीत के पीछे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का खासतौर से आदिवासी क्षेत्रों में क्या योगदान है आपकी जीत के साथ?
आरएसएस की भूमिका आदिवासी क्षेत्रों में क्या है गौरव भाटिया?
देखिए, आप अगर एक कहेंगे कि आरएसएस की क्या भूमिका है, आरएसएस हमारे साथ हमेशा से कार्य करता रहा है, उनकी बहुत सी चीजें हैं जिससे हम लोग सीख लेते हैं और वो जोड़ता है हमारे कार्यकर्ताओं को भी अपनी विचारधारा से। मैं इतना ही कहूंगा कि जब जीत होगी तो वो आदिवासियों की भी जीत उतनी ही है जितनी कि वो पिछड़ों की है और जितनी कि वो फॉरवर्ड क्लासेस की है।
ठीक है, जल्दी से राजकिशोर भी एक सवाल पूछना चाह रहे हैं।
जीत सबके साथ में लेके होनी चाहिए और हमारा मोटो है सबका साथ सबका विकास।
मेरा सवाल अखिलेश जी आपसे है। अखिलेश जी, आप आवाज सुन पा रहे हैं क्या? क्रोध शांत हो गया आपका?
अखिलेश जी, अगर आपका क्रोध शांत हो गया तो मेरा एक सवाल छोटा सा ले लीजिए।
हाँ जी जी, पूछें पूछें। मैं मैं क्रोध में नहीं रहता हूँ।
मुझे जी
जब आप, मैं, मेरा, मैं क्रोध में कभी नहीं आता हूँ, झूठ बोल के भागने वालों को जब प्रश्न सुनने का आदत डालना चाहिए।
अच्छा सुनिए, अच्छा ये सवाल मेरा ले लीजिए। मैं एक सवाल आपसे पूछा गया था, एक सवाल आपसे पूछा गया था, मैं सिर्फ वही रिपीट कर रहा हूं कि क्या गुजरात में यदि कांग्रेस की हार होती है तो उसकी जिम्मेदारी आखिरकार किसकी होगी, rahul gandhi की या पार्टी की?
अगर आपने सवाल खड़ा किया है तो शांति से जवाब सुन लें। हाँ जी हाँ।
अखिलेश जी।
देखिए, अगर आप निष्पक्षता से ये सवाल पूछते हैं तो जो सत्ता में बैठा है, जहां के प्रधानमंत्री हैं, पहले आप उस पर पूछिए कि अगर bjp की हार होती है, क्योंकि 22 वर्षों से वो हैं, उनका होम स्टेट है, गुजरात की जनता ने उन्हें प्रधानमंत्री तक बनाया है, गुजरात मॉडल का भी उन्होंने पूरा हवा बनाया था, तो क्या गुजरात अगर हारते हैं
आप मुझसे प्रश्न पूछिए, मैं उत्तर दूंगा। प्रश्न आपसे पूछा,
उसकी
तो क्या
आपने हमारी तरफ डिफ्लेक्ट कर दिया।
जिम्मेदारी किसकी होगी, बस इतना बता दीजिए अखिलेश जी।
माननीय मोदी जी की हार होगी कि किसकी हार
और यही
बताइए, ये हाल हो गया
होगी?
सवाल मैं गौरव भाटिया जी से भी
कांग्रेस का, प्रश्न का
सुनिए,
पूछ रहा हूं कि मोदी जी
उत्तर भी नहीं देते।
हाँ तो मैं बता रहा हूं ना,
जिम्मेदारी लेंगे नतीजों की?
चलिए, आप जवाब नहीं दे रहे हैं अखिलेश जी, वक्त हमारे पास इतना ही है, इस वजह से आप दोनों का बहुत शुक्रिया।
पहले आप पहले पहले ये बता नहीं, पहले पहले ये जवाब bjp को देना चाहिए।
अखिलेश प्रताप सिंह जी, ये जो सत्यवादी हरिश्चंद्र का सर्टिफिकेट ये बांट रहे हैं ना खुद को, इसको जरा बंद कीजिए और सही सवालों का सही जवाब दिया करिए। फिलहाल के लिए आप दोनों का बहुत शुक्रिया। इंतजार रहेगा 18 तारीख तक, और आप यहाँ पर देख भी पा रहे हैं अट्ठावन घंटे बयालीस मिनट बाकी हैं पहले नतीजे के आने में, इस पर रहेगी हमारी नजर। आप तमाम मेहमानों का भी बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस चर्चा में शामिल होने के लिए।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।